इसको देख के कोई कहेगा कि ये मिठाई बिना गैस जलाए हुए बनी हुई है, वो भी सिर्फ़ दस मिनट में, और इतनी टेस्टी बनती है ना कि किसी को भी आप दिवाली पे खिलाएँगे, सब आपकी तारीफ़ करेंगे। अगर आप अभी तक दिवाली पर कोई भी sweet recipe नहीं बनाए हैं ना तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगने वाला है। और इसकी जो अंदर की स्टफिंग है, ऊपर से इतने जूसी होते हैं, इतने सॉफ्ट कि तुरंत मुँह में ये घुल जाते हैं। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए देखते हैं ये कैसे बना है। तो इसको एक बार आप ज़रूर ट्राई करिए इस दिवाली, सब आपकी तारीफ़ करेंगे। तो जिसके लिए लिए हम एक मिक्सर जार, उसमें ये तीन हरी इलायची लिए हैं, जिसको हम इसके बीज को निकाल कर डाल देंगे। हरी इलायची आप फ्रेश कुटी हुई या फ्रेश मतलब यूज़ करें, पाउडर से ज़्यादा अच्छा इसमें टेस्ट आता है। और और ये ऐसी स्वीट्स है ना, जब भी आपका मन कहे कि मुझे कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है, आप बस दस मिनट में इसको झटपट बना सकते हैं। तो इलायची लेंगे, उसके बाद आठ से दस काजू लेंगे और आठ से दस बादाम। आप यहाँ सिर्फ काजू या सिर्फ बादाम भी ले सकते हैं। अब उसमें डालेंगे हम लगभग सौ ग्राम पनीर और एक बड़ा चम्मच इसमें हम चीनी यूज कर रहे हैं और सिर्फ दो बूंद इसमें हम कलर यूज कर रहे हैं, येलो कलर। बस इन सबको हम मिक्सर जार पर बंद करके इसको हम बिल्कुल इसका दरदरा सा पेस्ट बनाएंगे, बिल्कुल फाइन सा पेस्ट नहीं बनाएंगे। और आप देखेंगे ये बनकर तैयार है, बिल्कुल ऐसा। आप चाहें तो काजू बादाम और चीनी को पहले ही ग्राइंड कर लें, उसके बाद फिर पनीर को डालकर चलाएं या सबको साथ में चला लें। बस इसको अब एक प्लेट में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी लगता है जो इसके अंदर की स्टफिंग बनती है। तो अब लिए हम लगभग दो चम्मच गर्म दूध और उसमें हम लगभग आठ से दस ये केसर यूज कर रहे हैं। इसको डालकर एक तरफ रख देंगे। अभी जो स्टफिंग बनाए थे इसके छोटे-छोटे से बॉल बनाकर तैयार करेंगे। ये आप वैसे ही खाइए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं, बिल्कुल क्रीमी से। और इसमें आप चाहें तो milk powder का भी यूज कर सकते हैं, उससे ये और भी क्रीमी बन जाते हैं। लेकिन ये हम जो हमारे पास तुरंत अवेलेबल हो उससे भी आप बनाएं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो अगर milk powder आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, बिल्कुल ऐसे भी आप बना सकते हैं, ये उतने ही टेस्टी बनेंगे। अब लिए हम छः ब्रेड, जिसके किनारों को निकाल देंगे। आप ताज़ा ब्रेड यूज करिए, बिल्कुल फ्रेश, बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो इनके किनारों को सारों को हम निकाल देते हैं और उसके बाद हम आगे इसको बनाते हैं। तो इसके जो किनारे हैं इसको रख लें आप।
अब एक प्लेट में ये दूध की जो ऊपर की मलाई होती है उसको निकाल लेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल घर के सामान से ही बनने वाले हैं, बिल्कुल जो कि आपके पास हमेशा अवेलेबल रहता ही रहता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये बिल्कुल क्रीमी सा बन जाए। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो दूध रखे थे केसर वाला उसको। और आप यहाँ पे कंडेंस मिल्क भी यूज कर सकते हैं, लेकिन नहीं है तो आप यहाँ पर शुगर पाउडर भी यूज कर सकते हैं। हम यहाँ शुगर पाउडर से ही बना रहे हैं ताकि मतलब घर में जो भी है उसी से फटाफट बना लें। कोई भी आ जाता है, कोई भी मेहमान तुरंत आ गया, कभी भी दिवाली पे ही नहीं कभी भी आ गया, तब भी आप इसको तुरंत फटाफट बना सकते हैं। अभी जो दूध था उसको भी हम इसमें डाल दिए हैं, बिल्कुल दूध जो है वो ठंडा है। अब एक लेंगे कंटेनर या प्लेट लें जिसमें आपको रखना हो इसको, और इसको जो है वो दूध में हम ऐसे डिप कर लेंगे। उसके बाद हाथों से प्रेस करते हुए इसको बिल्कुल ऐसे प्रेस करेंगे ताकि इसके जो दूध है वो निकल जाए और ये ब्रेड जो है बिल्कुल वो सॉफ्ट हो जाए। अब इसमें एक बॉल को रखेंगे और चारों तरफ से अच्छे से बंद कर देंगे, बिल्कुल जैसे लड्डू बनाते हैं ना, सेम वैसे। इसकी स्टफिंग अंदर हो और ऊपर से ब्रेड के चारों तरफ अच्छे से कोटिंग हो इसकी। तो बस इसी तरह हमें सारे बना लेने हैं। एक हम आपको और बताते हैं, इसको दूध में डिप करिए, हाथों से अच्छे से निचोड़िए ताकि ये ब्रेड जो है वो सॉफ्ट हो जाएं। उसमें ये पनीर वाली स्टफिंग को रखेंगे और चारों तरफ से इसके अच्छा सा बॉल बना लेंगे। तो इसी तरह हम सारा बनाकर ले लिए हैं। अब ये जो दूध बचा हुआ है इसको इसमें डाल देंगे, क्योंकि जब हम इसको ब्रेड को निचोड़े थे तो ये बिल्कुल सूखा हो गया है। तो ऊपर से जब हम मिल्क डालेंगे तो इसके अंदर तक बिल्कुल चला जाएगा, जिससे ये बिल्कुल जूसी बनकर तैयार होगा। तो सारा दूध ये जितना बचा हुआ है, मलाई जो है सारा इसके ऊपर हम डाल देंगे। और 10 मिनट के लिए इसको हम या थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दें आप बनाकर। उसके बाद ये बिल्कुल जब ठंडे हो जाते हैं तो ये और ही टेस्टी लगते हैं। अब हम लिए हैं छः से सात पिस्ता, जिसको बिल्कुल हम बारीक बारीक कट कर लेंगे ताकि ये देखने में भी अच्छे लगें और ड्राई फ्रूट जो है खाने में तो अच्छे लगते ही हैं। तो बिल्कुल कलरफुल सा बनाने के लिए इसको हम, ताकि दिवाली पर अच्छे से दिखे, तो इनको बिल्कुल हम बारीक कट कर लेंगे जितना आप कर सके। और ऊपर से इसको बस अब फ्रिज से निकाल कर ऊपर से इसके ऊपर डालेंगे पिस्ता, ताकि ये देखने में और भी अच्छा लगे। और ऊपर से डालेंगे कुछ गुलाब की पत्तियाँ।
अब देखिए ये देखने में कितने ही अच्छे लग रहे हैं और ये खाने में यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बने थे। तो दिवाली पे इसको ज़रूर ट्राई करिए, जिसको कुछ भी बनाना नहीं आता ना, वो भी इसको बना लेगा बिल्कुल आसानी से। तो ये देखिए ये बिल्कुल बनकर तैयार है खाने के लिए। बिल्कुल ठंडा ठंडा सर्व करें और इस स्वीट्स का मज़ा उठाएँ। तो इस दिवाली अपने मेहमानों को इसको ज़रूर खिलाएँ और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाएँ और इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि वो भी दस मिनट में बना लें भाई। और देखिए ये कितने, बिल्कुल कितने सॉफ्ट और कितने मतलब जूसी बनकर तैयार होते हैं, बिल्कुल तुरंत ही मुँह में घुल जाने वाले होते हैं। और ये देखिए आप अंदर का कलर इसमें और भी यूज कर सकते हैं, कोई सा भी या वैसे भी बना सकते हैं। तो मेरे कहने पर इसको एक बार ज़रूर बनाइए, आपको मज़ा ही आ जाने वाला है।